और मैंने कहा कि सबसे बड़ा नेतृत्व आम आदमी पार्टी का अरविंद केजरीवाल, सुनीता केजरीवाल, इनसे बड़ा कोई है नहीं वहाँ पर।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
सुनीता केजरीवाल उसके उनके लिए आई, संजय सिंह उनके लिए आए, सुशील गुप्ता उनके लिए आए, और वो चुनाव प्रचार सब चल रहा था और वो बड़े गौर से सुन रहा था जमाना, तुम ही सो गए दास्ता कहते कहते खुद भी सोए, पार्टी को भी सुला दिया, बेड़ा गर्क कर दिया उस पार्टी का।
बिल्कुल किया, ठीक बात, ठीक है,
आज़ाद समाज पार्टी के भी फॉलोवर हैं।
बिल्कुल है उनके।
सबसे प्रमुख बात आ जाती है जब आपने टिकट लिया, टिकट बीच में छोड़ दिया, वो पार्टी बिना कैंडिडेट के रह गई।
धोखाबाजी भी है ये।
वो रैली करने आए पृथला के अंदर।
जी हाँ जी।
आज Giriraj Jatola back to pavilion.
हाँ
Facebook पे पोस्ट देखी, मैंने फ़ोन किया उनको, मैंने कहा गिरिराज जी आप तो टिकट के लिए बड़ी भागदौड़ कर रहे थे जी, पार्टी का साथ नहीं मिल रहा।
हाँ
अरे भैया आपके लिए तो चंद्रशेखर आज़ाद आए थे जी, पार्टी का साथ नहीं मिल रहा।
हाँ पार्टी
अब मुझे पता चला कहीं से कि वो रघुवीर सिंह तेवतिया को समर्थन करने के लिए जा रहे हैं।
जी। देखिए, वो आपने एक शब्द तो ये इस्तेमाल किया ना, डील।
डील।
हाँ, जो बड़ा गंदा शब्द है। अगर डील ऐसा होता है कोई अच्छे के लिए तो डील होता नहीं।
दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा में विधानसभा का चुनाव चल रहा है। विधानसभा का चुनाव मतलब कि आने वाली 5 तारीख को हरियाणा के 5 साल के भविष्य का फैसला करने वाला चुनाव कि हरियाणा 5 साल किसका होगा। हरियाणा के मतदाता 5 तारीख को ये तय करेंगे। मतदाता तय करते हैं कैंडिडेट्स देखकर कि प्रत्याशी सामने कौन है, लेकिन अगर प्रत्याशी मैदान छोड़कर भागने लग जाएं तो क्या? सियासत के अंदर ये बड़ी आम बात है। चुनाव में टिकट लेने के लिए नेता भागदौड़ करते हैं, टिकट लेकर के आते हैं, नॉमिनेशन फाइल करते हैं, कुछ चुनाव लड़ते हैं और कुछ चुनाव के बीच में मैदान को छोड़कर भाग जाते हैं। हर चुनाव में ऐसा होता है और इस चुनाव में भी चल रहा है, चाहे वो पिछला चुनाव 2019 का उसमें भी चला। आखिर क्या होता है, क्यों होता है, कौन से कैंडिडेट भाग गए, इसको लेकर चर्चा में हूं और मेरे साथ मौजूद हैं देवेंद्र सिंह सुरजेवाला जी। सुरजेवाला जी, टिकट के लिए बड़ी भागदौड़ करते हैं लोग।
जी
टिकट के लिए, अपनी लेने के लिए, किसी की कटवाने के लिए, वो तमाम भागदौड़ भी होती है।
जी
आवेदन भी करते हैं, आवेदन की फीस भी भरते हैं, टिकट मिल जाता है, नॉमिनेशन कर देते हैं, फिर नॉमिनेशन के बाद 2-4 दिन प्रचार भी कर लेते हैं, फिर नॉमिनेशन वापस ले लेते हैं।
हाँ, सब कुछ। जी जी।
क्या रगड़ा होता है सब कुछ ये।
मैदान से हट जाते हैं। देखिए, जो सीरियस कैंडिडेट है और जो विनिंग प्रोस्पेक्टस में है वो तो अक्सर चुनाव लड़ते हैं।
जी जी
लेकिन कई बार ऐसा होता है, जैसे सिरसा का उदाहरण हमारे सामने है।
हटने वाले तो वो होते हैं जो मोहरे होते हैं, चेहरे लड़ते हैं और मोहरे चाल पे चले जाते हैं।
हाँ जी, चले जाते हैं।
जी।
अब सिरसा के अंदर भाजपा की टिकट के लिए मारा मारी थी और बड़े प्रयास और बड़ी अथक मेहनत और दिन एक रात,
जी। गोपाल कांडा की पार्टी के साथ अलायंस था, सिरसा उनको देना था, वो दिया नहीं,
वो भी वो इस और टिकट भाजपा के एक जांगड़ा साहब को टिकट दिया और बाद में वो विड्रॉ हो गया।
जांगड़ा साहब को दिया।
तो ऐसा ही पेवा में हुआ, टिकट वो दे दिया, नहीं टिकट दे दिया था, फिर भी टिकट दिया और फिर बाद में उसको बदला गया।
चलो पेवा में तो उन्होंने नॉमिनेशन करने से पहले ही, पेवा केस चेंज है सुरजेवाला जी।
चेंज तो है, बट
पेवा का केस तो ये है कि जिस कैंडिडेट को टिकट दिया दोनों में विरोधाभास है।
उसने
वो तो कहता कि मैंने छोड़ दिया टिकट, वो तो कहता मैंने छोड़ दिया,
तो यही कहा है, मेरे परिवार के लोगों ने मेरे ऊपर लताड़ लगाई और मैंने ये टिकट छोड़ने में ही भलाई समझी।
हाँ। और वहां से वो बताते हैं कि ये वो शख्स हैं जो प्रधानमंत्री के लिए उल्टी सीधी बातें करता था।
वो कुछ भी कहे, और तो फिर उसको दिया क्यों था?
बाद में पता लग गया होगा उन्हें शायद।
अब बाद में पता लग गया तो पहले आपके पास कोई ये तंत्र मंत्र नहीं है जो आपको ये पता लगे, आपको यही नहीं पता आपके कौन शुभचिंतक है, पार्टी का कौन कार्यकर्ता कैसे, बगैर सोच।
चलो फरीदाबाद पे आते हैं।
ये मैं नहीं मानने के लिए तैयार कि बगैर जांच पड़ताल के और आप वैसे ही किसी राहगीर को आप टिकट थमा देते हो, और वो भी भाजपा का।
अच्छा, हाँ हाँ
कितने चैनल पार करके वो वहाँ पहुँचता है बंदा, तब जाके टिकट के आसपास।
हाँ।
ऐसा नहीं, चल खैर वो हुआ जी,
चलिए फरीदाबाद पे आते हैं। 2019 के चुनाव में शशि बाला को टिकट दिया था जननायक जनता पार्टी ने पृथला से।
पिरथला से जी
कैंडिडेट उस टाइम टिकट के दावेदार अरविंद शर्मा भी थे, टिकट के दावेदार बलदेव सिंह अलावलपुर भी थे, टिकट मिला शशि बाला को।
जी।
ये दोनों लोग पार्टी छोड़ गए थे, जिन्होंने पार्टी भी छोड़ दी इस बात से गुस्सा होकर के कि हमें टिकट नहीं दिया।
इस रोष प्रकट किया, ठीक है, बिल्कुल थी, चाहना थी,
मतलब टिकट की भागदौड़ थी। शशि बाला जी ने नामांकन किया, नामांकन करके अपना पर्चा वापस ले लिया।
हाँ बिल्कुल,
वो जननायक जनता पार्टी जो 2019 में बाद में किंग मेकर बन गई, जिसके 10 MLA आ गए, पृथला में उनका कैंडिडेट ही नहीं रहा।
हाँ
ऐसे ही बल्लभगढ़ में भी हुआ।
जी,
सुरेश वर्मा को टिकट दिया था बल्लभगढ़ में, वर्मा साहब ने भी पर्चा दाखिल किया और पर्चा वापस ले करके नहीं, घर नहीं बैठे।
हाँ हाँ, घर बैठ गए और किसी का समर्थ, ओ ठीक,
पंडित मूलचंद शर्मा जिंदाबाद, शशि बाला कह रही थी भाई नैनपाल रावत जिंदाबाद, ये शुरू कर दिया इन्होंने।
यस, हाँ, तो कोई तो वजह रही होगी।
अब आपको बताऊं, अब लेटेस्ट बातें इस चुनाव की बताता हूं आपको भी।
हाँ जी हाँ जी,
फरीदाबाद के अंदर परवेश मेहता बड़ा नाम है, मैं तो बड़ा नाम मानता हूं आपका।
रहा है, रहा है।
मुझे अच्छा आज नहीं है
आज तो जो उनका जो उल्टा पलटी और जिस तरह से
नाम। नाम नाम सुरजेवाला जी, नाम बड़ा ही होता है, उसको डुबोया और छोटा किया जाता है फिर बाद में।
नाम डूब जाता है, डूब जाता है कारनामों से। हाँ, कारनामों से नाम डूब जाता है।
प्रवेश मेहता नगर निगम के पार्षद रहे हैं।
बिल्कुल
मैं तो उनको बड़ा संजीदा नेता मानता हूं, मानता था,
नहीं, कभी अच्छी छवि रही
आज नहीं मानता, मानता था कभी। हाँ, फरीदाबाद से बीजेपी के कैंडिडेट भी रहे हैं, वो चुनाव लड़ चुके हैं भारतीय जनता पार्टी से।
है उनका। हाँ, चुनाव लड़ चुके हैं
टिकट नहीं मिला था तो कृष्णपाल गुर्जर के पुतले फूंकते थे
और बहुत भला बुरा कहा।
उनके घर के बाहर ही जा करके।
हाँ,
इंडियन नेशनल लोकदल से भी चुनाव लड़ा, टिकट लिया वहां का भी।
लड़ा 2014।
बड़े अरमान से रखा था सनम तेरी कसम, आम आदमी पार्टी की दुनिया में कदम।
नहीं नहीं, उससे पहले उन्होंने प्रयास किया कांग्रेस पार्टी।
चलो गए तो नहीं, मैं तो वहां कह रहा हूं जहां थे,
मैं यह कहता हूँ उन्होंने प्रोग्राम तय किया।
मैं कह रहा हूं जहां थे।
मैं बता नहीं, सुनिए, उन्होंने प्रोग्राम तय किया और पार्टी को ज्वाइन करने का फाइनल किया सारा कुछ। उसके बाद फिर वो वापस भाजपा में लौट गए।
सुरजेवाला जी किंतु परंतु में जा ही नहीं रहा, मैं तो सीधा आ रहा हूं कि अभी अभी सर वो पार्टी, अरे सर वो अभी आम आदमी पार्टी में थे,
नहीं, भाजपा छोड़ी हुई थी, भाजपा में वापस चले गए, फिर वो गए हैं आम आदमी में।
टिकट लिया आम आदमी पार्टी का।
भाई उससे पहले वो भाजपा में चले गए थे, फिर भाजपा छोड़ दी, फिर आम आदमी पार्टी में गए, फिर आम आदमी पार्टी से टिकट लिया, चलिए यहाँ पहुँच गए।
सर मैं मुद्दे पे आ रहा हूं कि टिकट लिया और वापस क्यों फेंका।
ठीक है, हाँ जी
टिकट लिया आम आदमी पार्टी का, टिकट लेने के लिए भागदौड़ में थे पूरी।
बिल्कुल,
सुनीता केजरीवाल उनका चुनाव प्रचार करने आई। सुनीता केजरीवाल मीन्स पार्टी का सबसे बड़ा नेतृत्व, पार्टी आला कमान।
हाँ उस जी
नॉमिनेशन भी किया, दो एक दिन चुनाव प्रचार भी किया।
ठीक बात, हाँ
कल कृष्णपाल गुर्जर और विपुल गोयल के साथ में खड़े होकर कर पार्टी का टिकट फेंक दिया।
बिल्कुल,
डील होती है कोई है ये?
कुछ ना कुछ तो है ही, वरना जो आदमी इतने प्रयास करे और राजनीतिक सूझबूझ तो बंदे में है
ऐसे लोगों को कौन सी श्रेणी में रखा जाना चाहिए?
भाई, ये तो निम्न श्रेणी कोई वो हो, थर्ड क्लास से भी नीचे का कोई दर्जा हो, वो इस तरह के आदमियों की तो देखिए वो क्या वजह है। आपने डील शब्द कहा, बगैर डील बगैर
मतलब मुझे लगता है कि हाँ डील मैंने इसलिए कहा। अच्छा एक नाम और जोड़ रहा हूं अभी, एक नाम और जोड़ रहा हूं, फिर लास्ट चर्चा करेंगे। तो प्रवेश मेहता हुआ और मैंने कहा कि सबसे बड़ा नेतृत्व आम आदमी पार्टी का अरविंद केजरीवाल, सुनीता केजरीवाल, इनसे बड़ा कोई है नहीं वहां पर।
जी हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
सुनीता केजरीवाल उसके उनके लिए आई, संजय सिंह उनके लिए आए, सुशील गुप्ता उनके लिए आए, और वो चुनाव प्रचार सब चल रहा था और वो बड़े गौर से सुन रहा था जमाना, तुम ही सो गए दास्ता कहते कहते खुद भी सोए, पार्टी को भी सुला दिया, बेड़ा गर्क कर दिया उस पार्टी का।
बिल्कुल बिल्कुल किया और ठीक बात, ठीक है, सही कह रहे हैं।
अगली बात आ जाती है पृथला विधानसभा क्षेत्र।
हाँ जी
पृथला विधानसभा क्षेत्र की जो राजनीति है ये दलित राजनीति मैं इसलिए कह रहा हूँ कि यहाँ पर 2009 में
जी जी,
बहुजन समाज पार्टी के टिकट पर, यानी कि बहुजन समाज पार्टी मीन्स दलितों की पार्टी, मानी तो वही जाती है, आप कुछ भी कहें, कोई वो भी नाज रखते हैं और पार्टी भी कभी तो कहा कुछ और ही कहा करती थी।
कुछ भी कहिए, बाकी
खैर, बहुजन समाज पार्टी से कैंडिडेट थे और थोड़े से वोटों से चुनाव हारे टेकचंद शर्मा।
टेकचंद शर्मा,
2014 में वो बीएसपी से ही चुनाव जीत भी गए,
बिल्कुल विधायक बने, जी
विधायक भी बन गए। 2019 में बीएसपी से सुरेंद्र वशिष्ठ कैंडिडेट थे, चुनाव जीतना हारना बात की बात है, चुनाव में डटे रहे, अब भी कैंडिडेट हैं।
हाँ।
दूसरी पार्टी बनी चंद्रशेखर आज़ाद की पार्टी।
जी।
चंद्रशेखर रावण लिखते थे, अब चंद्रशेखर आज़ाद कहते हैं। इनकी टिकट के लिए लोग भागदौड़ कर रहे थे।
हाँ।
पृथला विधानसभा क्षेत्र के कई नेता मेरी नज़र में हैं जो भाजपा से टिकट चाह रहे थे या जो चुनाव लड़ना चाह रहे थे, टिकट नहीं मिल रहा था तो कह रहे थे आज़ाद समाज पार्टी का टिकट मिल जाए चुनाव लड़ने।
जी, तो वो ठीक है।
गिरिराज जटोला है कारोबारी हैं
जी, जी,
जहाँ तक मुझे ध्यान है उनका वाइन का काम है और जटोला गांव के वो सरपंच हैं।
जी, जी जी।
आज़ाद समाज पार्टी का पलवल में कार्यक्रम हुआ था, उनके जो प्रदेश के प्रभारी हैं मेरे बड़े परिचित हैं, जब पलवल आए थे तो उन्होंने मुझे भी कहा कि भाई साहब आपके साथ चाय पीते हैं एक कप।
ठीक है।
तो गिरिराज जटोला भी वहाँ टिकट की दौड़ में थे।
जी।
टिकट मांगने वाले वहाँ पर आजकल भाजपा में नेता हैं कुलवीर देशवाल, उनका भी नाम सीधा मैं ओपन कर देता हूँ।
जी हाँ।
उन्होंने आवेदन भी किया था वहाँ के टिकट के लिए, वो भी थे।
कुछ और लोग भी थे, चाहना रखते थे।
और एक अपना अलावलपुर गांव के हैं वकील साहब तेवतिया साहब, उन्होंने भी किया था, और भी कई सारे लोग थे।
ठीक है।
गिरिराज जटोला को टिकट मिल गया।
टिकट मिला। और
चंद्रशेखर आज़ाद की पार्टी में, आज़ाद समाज पार्टी में सबसे बड़े नेता चंद्रशेखर आज़ाद, सांसद भी, निर्दलीय सांसद, और मैं कहता हूँ उनको, मैं कायल उनके लोकसभा में बोलने की बात का, चंद्रशेखर आज़ाद की जो संबोधन होता है बड़ा ज़बरदस्त संबोधन होता है उनका।
हाँ, नहीं अच्छा उनका वो है, अच्छा व्यक्तित्व है, अच्छा।
वो रैली करने आए पृथला के अंदर।
जी हाँ जी।
आज Giriraj Jatola back to pavilion.
हाँ
Facebook पे पोस्ट देखी, मैंने फ़ोन किया उनको, मैंने कहा गिरिराज जी आप तो टिकट के लिए बड़ी भागदौड़ कर रहे थे।
हाँ
जी पार्टी का साथ नहीं मिल रहा। अरे भैया आपके लिए तो चंद्रशेखर आज़ाद आए थे।
पार्टी, हाँ पार्टी
जी पार्टी का साथ नहीं मिल रहा। अब मुझे पता चला कहीं से कि वो रघुवीर सिंह तेवतिया को समर्थन करने के लिए जा रहे हैं, या कर दिया है या कर रहे हैं।
जी जी,
हालांकि मुझे तो कह रहे थे कि घर बैठ गया हूँ, किसी को समर्थन नहीं किया, लेकिन बात वही आ जाती है, क्या कहेंगे?
ठीक है, चर्चा है ऐसी। देखिए वो आपने एक शब्द तो ये इस्तेमाल किया ना, डील।
डील,
हाँ, जो बड़ा गंदा शब्द है। अगर डील ऐसा होता है कोई अच्छे के लिए तो डील होता नहीं। तो डील का मतलब सीधा स्पष्ट लेन देन.
जी।
और ये भी तय है कि जो चुनाव के प्रक्रिया में इतना आगे तक बढ़ चुका हो, भाई नॉमिनेशन भी फाइल किया और उसके बाद की खर्च सभाएं हुई, खर्चा किया।
सुरजेवाला जी, रैलियां हो गई, हो गई।
तो कई बार ऐसा भी होता है कि दूसरी पार्टी से जब बात होती है कि भाई मैंने तो इतना खर्च मेरा तो हो चुका, तो इस तरह की डील हो सकती है, हो सकता है ऐसी डील हो।
चलो चलो चलो, उसको हम यहाँ पर्दे पे नहीं कहते। मैं आपसे एक बात और कह रहा हूँ, जिस आदमी ने आज आम आदमी पार्टी का टिकट लिया, हर पार्टी की हर नेता की फॉलोइंग होती है, किसी की थोड़ी किसी की ज़्यादा।
हाँ जी ठीक है,
आम आदमी पार्टी के भी फॉलोअर हैं,
हाँ है,
आज़ाद समाज पार्टी के भी फॉलोअर हैं।
बिल्कुल है उनके
सबसे प्रमुख बात आ जाती है जब आपने टिकट लिया, टिकट बीच में छोड़ दिया, वो पार्टी बिना कैंडिडेट के रह गई।
जी। धोखाबाजी भी है ये पार्टी के साथ धोखा है और फर्जीवाड़ा धोखा, धोखेबाजी है
क्या ऐसे लोगों पर फर्जीवाड़ा नहीं है? धोखा उन लोगों के साथ भी धोखा जिनको उस पार्टी को वोट अगर देना था।
जी। हाँ, वो मतदाताओं के साथ भी चीटिंग है।
चीटिंग कितनी बड़ी कि वो खाली रह जाएं।
हाँ बिल्कुल, असली धोखा तो उन्हीं के साथ है, पार्टी के साथ तो है, बट
जी, असली धोखा पार्टी के साथ तो है, अगर जमीर हो तो अपने जमीर के साथ धोखा है,
उन मतदाताओं के साथ भी हरियाणवी भाषा में कहे वो ठगी है उनके साथ।
ठगी है।
हाँ, उनको ठग लिया।
क्या कहना चाहेंगे ऐसे लोगों के लिए?
भर्त्सना जितनी की जाए उतनी कम। या तो वो राजनीति के परिवेश में आए ना, पर्दापण ना करें, और अगर आए हैं, कोई विचारधारा है,
अगर उन पर कोई प्रेशर था, कोई दबाव था, चुनाव ना लड़ना हो तो उनको फिर टिकट नहीं लेना चाहिए।
नहीं प्रेशर किस बात का, उनको मैदान में आना ही नहीं चाहिए। टिकट तो बाद की चीज़ है, क्यों रखे ऐसी सोच?
जी
नहीं, क्या वजह है कि भी बीच में ये छोड़ के भागना, ऐसी क्या मजबूरी है?
सुरजेवाला जी, खबर के इस जी
भाई देखिए ना, मजबूरी क्या हो सकती है? मजबूरी तो इसमें कुछ हो ही नहीं सकती।
जी
प्रजातंत्र है, इसमें हर आदमी चुनाव लड़ने के लिए स्वतंत्र है, निर्वाचन आयोग है और सारा ताम झाम सिस्टम है।
हम्म हम्म
अगर उसके कोई परेशानी हो तो उसके साथ खड़ा है, ऐसी कोई परेशानी नहीं हो सकती।
हम्म हम्म जी, वही कह रहा था। रण हुआ करता था पहले, जंग होती थी, दो सेनाएं आमने सामने होती थी,
जी बिल्कुल,
चाहे वो मुगलों वाले युद्ध रहे हों, चाहे वो धर्म युद्ध रहे हों, चाहे वो महाभारत का युद्ध रहा हो, चाहे वो पानीपत की लड़ाई रही हो, आमने सामने युद्ध हुआ करते थे, सेनाएं आमने सामने होती थी।
हाँ कोई भी रहा हो, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ बिल्कुल,
आज वो रूप चुनाव का है।
हाँ
सिर्फ ये कि उस टाइम पे जो अस्त्र शस्त्र हथियार होते थे, भाले होते थे, गोला बारूद होता था, तीर कमान होते थे।
हाँ, उनसे लड़ा जाता था। आज मतों से लड़ाई
आज जवान है, जवान की जंग है, जवान से प्रभावित करते हैं लोग, वोट देते हैं।
जी।
जो लोग जंग में पीठ दिखाना कहा जाता था, जो जंग को बीच में छोड़ के चला जाए,
और नियमों का पालन जो नहीं करते थे वो उनको भी भर्त्सना होती थी।
तो क्या इनको पीठ दिखाने वाला मान लिया जाए?
उस पीठ दिखाने वाला भी क्यों, उनको तो उस वक्त तो उनको गद्दार की संज्ञा दी जाती थी।
जी।
जैसे आपने कहा जंग के अंदर अगर ऐसा कोई वो करता था, चाहे कोई भी था, मैं नाम किस किस का लूँ, उसको गद्दार कहा जाता था।
जी जी।
तो इन लोगों को क्या संज्ञा दी जाए, ये तो जनता इस बात का फैसला करे।
जी।
बाकी हम तो यही कह सकते हैं कि ये जो हो रहा है या हुआ है, ये कोई प्रजातंत्र के लिए, मतदाताओं के लिए ये कोई अच्छा नहीं है। और ये
लोकसभा चुनाव जब चले थे सुरजेवाला साहब, अंतिम बात आपसे कर रहा हूँ, अंतिम पॉइंट पे, लोकसभा चुनाव के दौरान सूरत के अंदर एक कैंडिडेट का नामांकन वापिस हुआ था, बड़ी चर्चाएं हुई थी।
जी जी हाँ, वापस हुआ था, बड़ी चर्चा हुई थी।
देश की तमाम जो सोशल मीडिया पे चर्चा करने वाले जो लोग हैं उन्होंने इसके लिए बड़ी भर्त्सना की थी, बड़ा कहा था।
जी जी जी
और उसके बाद में चुनाव मध्य प्रदेश के अंदर एक कैंडिडेट के साथ भी ऐसे ही हुआ था, उनका भी नामांकन कैंसिल हुआ और दोनों स्थानों पर मध्य प्रदेश में चुनाव हुआ, सूरत में चुनाव भी नहीं हुआ।
जी जी जी
नोटा को ज़्यादा वोट मिल गए थे।
हाँ,
जनता, पब्लिक जो है वो सब जानती है क्या करना है क्या नहीं करना।
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं।
फरीदाबाद ओल्ड की जनता और पृथला विधानसभा क्षेत्र की जनता, खासकर जो फॉलोअर होंगे उधर आम आदमी पार्टी के, आज़ाद समाज पार्टी के, क्या संदेश होगा उनके पास?
हाँ, नहीं, उनके साथ तो एक पहले ही हम कह चुके हैं कि उनके साथ तो धोखा है, और धोखेबाजी का तो यानी जितनी भर्त्सना की जाए उतनी कम, और तो इससे ज़्यादा पर हम कोई चुनाव आयोग इसमें क्या संज्ञान ले, वो भी नहीं है ऐसा।
जी। वो भी नहीं कर सकता कुछ भी, चुनाव आयोग ने क्या करना है इसके अंदर।
और इसमें क्या संशोधन हो ऐसा, वो भी कोई ऐसा संभव या टेक्निकल पॉइंट से या कानूनी क्या प्रक्रिया हो, वो भी कुछ ऐसा हम सुझाव नहीं दे सकते।
जी।
ये तो एक सामाजिक मुद्दा है और एक पर्सनल आदमी का अपना उसका जो रुख वो अख्तियार करता है, अपना फैसला, उसके बारे में जनता यही कह सकती है भला है बुरा,
जी जी।
बाकी तो ये गलत है।
तो ये था एक विशेष मुद्दा कि अगर कैंडिडेट अपने नामांकन वापस लेते हैं तो जनता में उनकी प्रतिक्रिया क्या होती है।
या भाग जाते हैं, मैदान छोड़ के भागते हैं।
मैदान छोड़ के भाग जाते हैं, पीठ दिखा के चले जाते हैं, जंग के मैदान में पीठ दिखा के चले जाते हैं।
हाँ, यही कहिए। हाँ,
अगर जो लड़ाके ऐसा करते हैं कि जंग के मैदान में पीठ दिखा के चले जाते हैं, उनके लिए क्या शब्द होने चाहिए? हमने तो बताया,
भीरू भी कह सकते हैं इसको एक।
आप क्या कितने सहमत हैं और आप क्या कहना चाहेंगे, कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.